गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं विशाल और मैं आपका स्वागत करता हूँ RAMRAJI inter college Narayanpur Pritampur Hirapur Ambedkar Nagar की ऑनलाइन क्लासेस में। तो आज हम लोग को पढ़ना है लेक्चर नौ, हाइट एंड डिस्टेंस का ये दूसरा लेक्चर है। इसके पहले भी आठ वीडियो हमने अपलोड कर रखे हैं। जिस किसी ने वीडियो को नहीं पढ़ा होगा तो जाके पहले उस वीडियो को पढ़ें, तब आके इस लेक्चर को अटैम्प्ट करें। तो ये हम लोग देखने जा रहे हैं एग्जाम्पल नंबर छः। तो एग्जाम्पल नंबर छः में पहला क्या देखने वाले हम लोग, एक नदी के पुल के एक बिंदु से नदी के सम्मुख किनारों के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश हैं। यदि पुल के किनारे से तीन मीटर की ऊंचाई पर हो तो नदी की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। यानी कि एक पुल बना हुआ होगा कुछ ऐसा, ऐसा कुछ मान सकते हैं हम लोग। एक कोना हमारा क्या होगा, ए होगा, दूसरा कोना हमारा क्या है, बी है। किसी एक बिंदु से, यहाँ मान लेते हैं हम लोग कोई हमारा बिंदु क्या पी है, पी से हम लोग देखेंगे एक कोण बना रहा तीस अंश, दूसरा बना रहा पैंतालीस अंश। और जो पुल की ऊंचाई है वो कितनी है यहाँ पे, तीन मीटर है। और हमें क्या याद करना है, ए से बी तक की दूरी याद करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग प्रश्न को। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग कि अगर हमें ए बी का मान निकालना होगा तो ए बी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए सी प्लस क्या हो जाएगा हमारा, सी बी हो जाएगा। इक्वेशन नंबर एक मान लेते हैं हम लोग। और यहाँ पे ऊंचाई पहले से दिया गया है, कितना है, तीन मीटर है। तो अगर तीन मीटर की ऊंचाई इन्होंने दे रखी है तो पी से सी का जो मान होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे तीन मीटर हो जाएगा। इसका अवनमन कोण भी दिया है, पहले का अवनमन कोण कितना है, तीस अंश है, दूसरे का पैंतालीस अंश है। तो इसका जो सम्मुख कोण क्या होगा वो भी तीस हो जाएगा और इसका सम्मुख कोण क्या हो जाएगा, ये पैंतालीस अंश हो जाएगा, राइट। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा, फिर देखते हैं यहाँ पे हम लोग दो त्रिभुज बन रहा होगा, एक त्रिभुज ए वाला, दूसरा त्रिभुज ए वाला। तो दो त्रिभुज हमारे बन रहे हैं, दोनों के दोनों क्या है, समकोण त्रिभुज हैं। तो पहले एक त्रिभुज से हम लोग कुछ मान निकालते हैं। पहले कौन सा त्रिभुज लेते हैं हम लोग, त्रिभुज ए पी सी में जो कोण हमारा ए है वो कितना है, तीस अंश है सम्मुख कोण से। तो हम लोग को पता है कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। तो यहाँ पर टेन तीस बराबर लंब हमारा क्या हो जाएगा, पी सी हो जाएगा, आधार क्या हो जाएगा हमारा, ए सी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे कि पी सी का मान कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ था। तो ए सी का मान निकालेंगे, तिर्यक गुणा कर लेंगे हम लोग। तिर्यक गुणा जब करेंगे तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे, ए सी इज इक्वल टू मिल जाएगा थ्री रूट थ्री मीटर। तो एक मान तो हमें मिल चुका है ए सी का। फिर हमें निकालना पड़ेगा क्या, सी बी का मान निकालना पड़ेगा। सी बी का जब मान आ जाएगा दोनों को जोड़ लेंगे, हमें ए बी का मान पता चल जाएगा। तो आगे चलते हैं हम लोग, फिर देखेंगे कौन से वाले त्रिभुज में, दूसरे वाले त्रिभुज में। त्रिभुज कौन सा इस बार बन रहा है हमारा, ये वाला त्रिभुज। तो इस वाले त्रिभुज में क्या क्या दिया गया हमें, समकोण त्रिभुज P A P C B दिया गया है, जिसमें कोण कितना बन रहा है, पैंतालीस अंश बन रहा है। तो आपको फिर से पता है कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। तो इस बार कोण हमारा क्या है, पैंतालीस अंश है, तो लंब हमारा क्या हो जाएगा, यही पी सी होगा, और आधार हमारा क्या बन जाएगा, ये बी सी या फिर सी बी बन जाएगा।
तो हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, टेन पैंतालीस अंश का मान लेने वाले हैं। तो टेन पैंतालीस बराबर क्या हो जाएगा, P C upon C B हो जाएगा। पी सी का मान ऊपर दिया ही है, कितना है, तीन है, ठीक। सी बी का मान हम लोग को निकालना होगा, तो सी बी का मान कैसे निकलेगा, टेन पैंतालीस बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से देख सकते हैं आप, टेन का मान हो, पैंतालीस का मान होता है एक, तो पी सी बटे हो जाएगा हमारा सी बी बराबर हो जाएगा कितना, एक हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग पी सी बराबर क्या हो जाएगा आपका, सी बी हो जाएगा। अब आगे देखते हैं हम लोग समीकरण एक से। समीकरण एक हम लोगों ने क्या मान रखा है, समीकरण एक हम लोगों ने ये वाला मान रखा है, यानी कि ए सी और सी बी का मान हम लोग रखेंगे तो हमें हमारा मान प्राप्त हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे अब हम लोग देख सकते हैं कि ए बी बराबर क्या हो जाएगा आपका, सेम चीज़ ऊपर जो माना हुआ था क्या था, ए सी और सी बी था। अब यहाँ पे ए सी का मान कितना है, यहाँ पे थ्री रूट थ्री है, और यहाँ पे जो हमारा सी बी है वो दिया ही है कितना है, तीन दिया गया है। तो दोनों मान उठा के हम लोग यहाँ पे रख देते हैं। जैसे ये वाला मान हम लोग उठा के रखेंगे, देखेंगे क्या कॉमन मिल रहा है हमें, थ्री कॉमन मिल रहा है। अगर थ्री को कॉमन कर लेंगे क्या बचेगा हमारे पास, थ्री अंडर रूट थ्री प्लस का वन बच जाएगा। अगर हम लोग रूट थ्री का मान भी रखना चाहें तो रख सकते हैं एक दशमलव सात तीन दो एक, अगर रखेंगे तो हमें हमारा जो मान होगा वो दशमलव में प्राप्त हो जाएगा। यही हमारा क्या आंसर भी दिया गया है, वो आंसर क्या हमारे पास है, ए बी बराबर यानी कि पुल की जो बीच की जो दूरी है वो कितनी हो जाएगी हमारे पास, थ्री ब्रैकेट में अंडर थ्री प्लस का वन मीटर। आगे चलते हैं हम लोग, अब देखते हैं नौ दशमलव एक प्रश्नावली के कुछ क्वेश्चन जो बचे हुए थे। तो पहला क्वेश्चन लोग देखने बारहवां क्वेश्चन देखने जा रहे हैं हम लोग यहाँ पे। सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ अंश है और उसके बाद का अवनमन कोण पैंतालीस अंश है, टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देख लीजिए यहीं से फिगर आपको क्लियर हो जाना चाहिए। पहले कितना है, सात मीटर ऊंचा हमारा क्या एक भवन है, ये भवन हो गया हमारा। अब इसके शिखर से एक अवनमन कोण बन रहा है, एक उन्नयन कोण बन रहा है, ऐसा कुछ। जो इसका उन्नयन और अवनमन कोण है वो कितना दिया है, साठ अंश और पैंतालीस अंश, ठीक है ना। तो अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हमारा जो मान होगा वो प्राप्त हो जाएगा इसी फिगर से। देखिए फिगर क्या बना हुआ है यहाँ पे, ये वाला फिगर है। तो यहाँ पर देखोगे अगर आप, तो हम लोगों ने मान लिया कि मीनार की ऊंचाई क्या है, एच है, ठीक है ना। पूरी ऊंचाई हमने क्या मान रखा है, एच, यहाँ पे स्मॉल एच बन गया है, तो आप इसको कैपिटल एच मान लीजिएगा। और B E is equal to C D, B E is equal to C D क्यों माना हमने, ये देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, एक आयत बन रहा है और आयत में हम लोग को पता है कि सम्मुख भुजा क्या होती है, समान होती है। तो अगर सम्मुख भुजा समान होती होगी तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है ई डी या फिर डी ई, उसका जो मान होगा हमारा बी सी या फिर सी बी के मान के बराबर भी हो जाएगा। तो दो रिलेशन तो यहीं से निकल के आ गया हमारा। अब आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पर हम लोग को पता है कि जो भवन की ऊंचाई है वो कितनी है, सात है, यानी कह सकते हैं हम लोग जो डी से ई का मान है वही मान हमारा हो जाएगा सी से बी का मान हो जाएगा। अगर ये पूरी ऊंचाई हमने मान रखी है एच, तो ये वाली दूरी हमारी क्या हो जाएगी, ये वाली एच माइनस का सेवन हो जाएगी। तो यहाँ पर देखेंगे हम लोग कि दो त्रिभुज बन रहा है, दोनों त्रिभुज को हम लोग हल कर लेंगे, हमें हमारा रिजल्ट मिल जाएगा। तो देखिए कौन कौन से त्रिभुज लेना हमें। यहाँ पर हमारे पास एक त्रिभुज तो ये बड़ा वाला है, ऊपर वाला है, और दूसरा त्रिभुज हमारा क्या है, ये नीचे वाला है। तो हम लोग क्या करेंगे, अलग अलग से इनको सॉल्व कर लेंगे। तो सबसे पहले लिखते हैं हम लोग त्रिभुज सी बी ई में, C B E, C B E हमारा कहाँ पे, सी यहाँ पे है, बी यहाँ पे है, ई हमारा यहाँ पे है, ठीक है ना। समकोण त्रिभुज बन रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे कोण अगर हमारा पैंतालीस बन रहा है तो सम्मुख भुजा यहाँ पर जो हमारी होगी वो लंब होगी और ये हमारा क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग क्या, टेन पैंतालीस बराबर क्या हो जाएगा आपका, बी सी बटे हो जाएगा हमारा बी ई। अब पैंतालीस का मान कितना होता है, एक ही होता है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि बी सी का मान सात दिया गया है, तो यहाँ से बी ई का मान आ जाएगा हमारे पास कितना, वो भी आ जाएगा कितना, सात। अब यहाँ से क्लियर हो गया हमारा कि जो बी सी का मान है वो बी के मान के बराबर है। फिर दूसरे वाले त्रिभुज के पास आते हैं हम लोग, ये वाला जो त्रिभुज यहाँ पे बना हुआ है, इस वाले त्रिभुज में देखेंगे हम लोग क्या, त्रिभुज ए बी सी में, ए बी ई में, तो यहाँ पे हो जाएगा टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार ही होता है, तो लंब हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए बी, आधार हमारा क्या हो जाएगा वही ई बी या फिर बी ई हो जाएगा। तो जब ये वाला मान हम लोग उठा के रखेंगे तो क्या पता चलेगा हमें, ऊपर वाला मान तो कितना दिखा था, एच माइनस का सेवन था, और नीचे वाला मान क्या लिखा हुआ है, सात हो जाएगा। फिर टेन साठ का मान कितना होता है, रूट थ्री होता है, तिर्यक गुणा कर लेंगे, तिर्यक गुणा करने के बाद हम लोग को क्या मिल जाएगा, ए वाला मान प्राप्त हो जाएगा। फिर एक काम करते हैं, सात का पक्षांतर कर देंगे, सात का जब पक्षांतर कर देंगे हम लोग यहाँ पे देखेंगे क्या मिल जाएगा आपको, वो हो जाएगा आपके पास h is equal to seven root three plus का हो जाएगा सेवन। तो यहाँ से सेवन को हम लोग कॉमन कर लेंगे तो रूट थ्री प्लस का वन ये मिल जाएगा हमें। ये हमारा हो जाएगा क्या, टावर की ऊंचाई हो जाएगी। तो अब देखने जा रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर तेरह। यहाँ पे क्या कह रहा है, समुद्र तल से पचहत्तर मीटर ऊंचे लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज़ के अवनमन कोण तीस अंश और पैंतालीस अंश है, यानी कि ये कहीं पे बना हुआ ऐसा कोई तल होगा आपका, ऐसा कोई एक तल होगा यहाँ पे, और वहाँ से इसका जो अवनमन कोण है कुछ तीस अंश और क्या है पैंतालीस अंश, ऐसा कुछ यहाँ पे कुछ मिल रहा होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे कहीं पे आके मिल रहा होगा। फिर देखेंगे हम लोग क्या, इसका जो सम्मुख कोण होगा, सॉरी इसका जो शीर्ष शीर्षाभिमुख कोण होगा वो क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। इसका शीर्षाभिमुख कोण क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। तो देखेंगे क्या हमारे टावर की जो ऊंचाई है वो कितनी दी गई थी, वो है पचहत्तर मीटर। तो अब आते हैं हम लोग अपने फिगर के पास। तो यहाँ पर देखिए आप, ये फिगर बना हुआ है। ऊंचाई कितनी दी थी हमें, पचहत्तर मीटर दी गई थी। और यहाँ से जो शीर्ष बिंदु हमारा है वहाँ से जो अवनमन कोण है वो एक का तीस अंश है, ये देख सकते हैं। दूसरे का कितना है, पैंतालीस अंश है। तो इसके जो सम्मुख कोण होता है वो क्या होगा, वो तीस अंश हो जाएगा, और इसका जो होगा वो कितना हो जाएगा, वो पैंतालीस अंश हो जाएगा। तो एक जहाज़ हमारा यहाँ पे, एक जहाज़ हमारा कहाँ पे, यहाँ पे है। तो अब हमें क्या करना है, अगर हमसे पूछता कि इसके पाद से पहले वाले जहाज़ की दूरी क्या होगी या फिर इसके पास से दूसरे वाले जहाज़ की दूरी क्या होगी, तो हम लोग निकाल सकते हैं। पहले क्या करेंगे हम लोग, इसका मान निकाल लेंगे, फिर इसका मान निकाल लेंगे, या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, इन दोनों में रिलेशन निकाल लेंगे। तो देखते हैं कि सवाल कैसे हल होने वाला है। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं कि कितना त्रिभुज बनने वाला, दो त्रिभुज बनेगा यहाँ पे। एक त्रिभुज हमारा होगा त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी हमारा कौन सा है, ए सी डी यानी कि ये वाला, ठीक है ना। तो इस वाले त्रिभुज में देखेंगे हम लोग टेन पैंतालीस मिल रहा है हमें, तो टेन पैंतालीस बराबर क्या हो जाएगा हमारा लंब बटे आधार, लंब हमारा क्या हो जाएगा, ये सी डी हो जाएगा, आधार हमारा क्या हो जाएगा, ये ए सी हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा सी डी बटे ए सी, सी डी का मान कितना है, पचहत्तर है, ए सी का मान हमें नहीं पता है। पैंतालीस का, टेन पैंतालीस का मान रखेंगे हम लोग, एक आ जाएगा, फिर तिर्यक गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद मिल जाएगा ए सी is equal to पचहत्तर मीटर मिल जाएगा। फिर देखते हैं हम लोग दूसरे वाले त्रिभुज में, दूसरा वाला त्रिभुज हमारा क्या दे रहा है यहाँ पे, त्रिभुज बी सी डी में। बी सी डी हमारा कौन सा है, ये बड़ा वाला त्रिभुज बन रहा है आपका, पूरा वाला, ये वाला बड़ा सा। तो तो अब देख लेते हैं हम लोग दूसरे वाले त्रिभुज से। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, त्रिभुज बी सी डी में यहाँ पे टेन तीस अंश मिल रहा है हम लोग को ये बड़े वाले त्रिभुज में। तो लंब बटे आधार होगा, लंब हमारा क्या हो जाएगा सी डी, और आधार हमारा क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा बी सी मिल जाएगा। तो बी सी अगर हम लोग देखें तो ये क्या हो जाएगा हमारा, बी ए धन क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा। तो अब सी डी का मान हम लोग को पता है कितना है, पचहत्तर अंश पचहत्तर दिया ही है, और बी ए धन क्या है यहाँ पे ए सी, और ए सी का मान हमने ऊपर निकाल रखा है। फिर क्या करेंगे, यहाँ से तिर्यक गुणा कर लेंगे। तिर्यक गुणा करने के बाद इनको हल कर लेंगे। हल करने के बाद आपको आपका रिजल्ट मिल जाएगा बी ए का मान, जो क्या होगा वो दो जहाज़ों के बीच की दूरी होगी, यानी कि बी से ए का मान दो जहाज़ों के बीच की दूरी। अगर आपसे पूछ लेता कि पाद से जहाज़ दो एक की दूरी क्या होगी, तो आप क्या करते, दोनों दूरियों को जोड़ लेते, तब आपको दूसरा भी मान मिल जाता, लेकिन वो पूछा नहीं गया है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौदह। अब क्वेश्चन नंबर चौदह तो फिगर बना के दे दिया, सारे मान भी दिए गए हैं, तो इनको हल करना बहुत ही आसान हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ एक दशमलव दो मीटर लंबी एक लकड़ी भूमि से अट्ठाईस दशमलव दो, अट्ठासी दशमलव दो मीटर की ऊंचाई पर एक क्षैतिज रेखा में हवा में है, यानी कि ये नीचे जो लिखा हुआ है ना, ये ये हमारा क्या है, लकड़ी है, देख सकते हैं आप, ये हमारा क्या है, लकड़ी है, राइट। अब क्या कह रहा है, छठे आँखों से, यानी कि अगर हम लोग यहीं पे खड़े हो जाएं और फिर क्या देखें, जहाँ पे हवा में थी वो लकड़ी, वहीं से देखें तो यहाँ पे क्या बन रहा है हमारा, एक तीस अंश का दूसरा साठ अंश का कोण बनने लगा है। अब कह रहा है कि इस अंतराल के दौरान गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। अब तय की गई दूरी हमें निकालना है, तो देखते हैं फिगर इसका पूरा कंप्लीट कैसे बनने वाला है। तो देखिए फिगर हमने यहाँ पे पूरा बना दिया अच्छे से, ये पूरा फिगर बना होगा हमारा। पूरी जो लेंथ दी गई थी हमारी वो कितनी दी गई थी, अट्ठासी दशमलव दो मीटर दी गई थी, ठीक है ना। और हवा में लकड़ी कितनी ऊंची थी, एक दशमलव दो मीटर ऊंची थी। तो अगर हम लोग देखें तो ए वाली डिस्टेंस जो हमारी होगी, लेंथ जो होगी, वो क्या हो जाएगी, घट जाएगी ना इस वाली लेंथ से, पूरे वाली लेंथ से, और हमें ये वाली लेंथ मिल जाएगी, यानी कि डी से ई का मान मिल जाएगा हमें। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, वही मान हम लोग निकाल ही लेते हैं। फिर देखते हैं हम लोग क्या क्या दिया गया हमें। लकड़ी की ऊंचाई दी गई कितनी, एक दशमलव दो मीटर दी गई है। फिर भूमि से गुब्बारे की ऊंचाई पूरी कितनी दी गई थी, वो अट्ठासी दशमलव दो मीटर दी गई थी। लकड़ी को छोड़कर गुब्बारे की ऊंचाई, यानी कि ए वाली लेंथ को छोड़ के अब यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई होगी वो क्या हो जाएगी, तो अट्ठासी दशमलव दो में हम लोग क्या करेंगे, एक दशमलव दो को घटा देंगे, मिल जाएगा हमें कितना, सत्तासी मीटर मिल जाएगा। अच्छा, अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर ये अगर आप देखो तो क्या बन रहा है यहाँ पे, ये आयत ही बन रहा था ना, यानी कि अगर हम लोग देखें तो ए वाई लेंथ इस वाई लेंथ के बराबर थी, है ना। अब बाकी क्या करना है, यहाँ पे दो त्रिभुज बन रहा होगा, एक त्रिभुज आपका ये वाला बन रहा है, दूसरा त्रिभुज आपका ये पूरा बन रहा है। दोनों में क्या अलग अलग कोण दिए गए हैं, एक कोण हमारा क्या है तीस अंश का, दूसरा साठ अंश का। तो उन समकोण त्रिभुज को हम लोग हल करते हैं, हल करने के बाद रिजल्ट लेके आते हैं। तो रिजल्ट क्या मिलेगा वो हम लोग देखते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी कौन सा त्रिभुज हमारा है, वो ए वाला पार्ट है, नीचे वाला, ठीक है ना। इस वाले त्रिभुज में हम लोग देखेंगे तो कोण कितना मिल रहा है हमें, साठ अंश मिल रहा है। तो कोण अगर साठ अंश मिल रहा है हमें तो टेन साठ अंश बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, ए बी लंब बटे आधार होता है, लंब बटे आधार, यानी कितना ये हो जाएगा, बी सी हो जाएगा। तो यहाँ पे ए बी यानी कितना हमारा है, वो है यहाँ पे ए वाला जो मान अभी हम लोगों ने निकाला था वो कितना था, यहाँ पे देख सकते हो आप, वो सत्तासी था, ठीक है ना। अगर हमसे कहेगा कि डी का भी मान कितना है, वो भी क्या होगा, सत्तासी होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखोगे अगर आप तो यहाँ से हम लोग निकाल सकते थे क्या, बी सी का मान निकालेंगे, तिर्यक गुणा करेंगे, तिर्यक गुणा करने के बाद बी सी का मान आ जाएगा कितना, सत्तासी बटे रूट तीन आ जाएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, दूसरे वाले त्रिभुज के पास आएंगे, दूसरे वाले त्रिभुज में हम लोगों को दिया गया है क्या, D E C, D E C में हम लोग देखेंगे कितने अंश का कोण बन रहा है, तीस अंश का कोण बन रहा है। तो साइन सॉरी टेन तीस अंश बराबर क्या हो जाएगा आपका, डी ई बटे ई सी हो जाएगा, यानी कि लंब बटे आधार वही होगा ना, लंब हमारा ये हो जाएगा और आधार हमारा क्या हो जाएगा, ये पूरा हो जाएगा, ठीक है ना। अगर ये पूरा हमारा आधार बन गया तो अब हमारे पास ये वाला पूरा जो मान होगा वो किस मान के बराबर होगा, हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे ई सी बराबर हमारा जो हो जाएगा हो जाएगा कितना, ई बी धन बी सी, ठीक है ना। और जो मान हमें दिया गया बी सी का उठा के हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे लाके अभी रख भी देंगे। तो देखोगे अगर आप, तो हमने क्या किया है, ये ऊपर वाला मान उठा के लाके यहाँ पे रख भी दिया गया है, फिर तिर्यक गुणा किया, तिर्यक गुणा इसको हल कर लिया। हल करने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ से ई बी बराबर सत्तासी रूट तीन माइनस का सत्तासी बटे रूट तीन। अगर आप चाहो तो इसको और भी यहीं पे हल कर सकते हो। हल कैसे करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिख देंगे कितना, रूट तीन से अंश और हर में क्या गुणा करने पर, तो यहाँ पे क्या मिल जाता है आपको, सत्तासी रूट तीन माइनस का हो जाएगा यहाँ पे सत्तासी रूट तीन बटे कितना हो जाएगा तीन। फिर यहाँ से भाग भी कर देते हैं और यहीं पे आपको ई बी का एग्जैक्ट मान भी पता चल जाता है। लेकिन अभी हम लोगों ने किया नहीं है, वो प्रोसेस हम लोग आगे करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे क्या किया, सत्तासी को कॉमन कर लिया, क्या बचा हमारे पास, ये पूरा मान मिल गया है। अब क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर लेंगे। तिर्यक गुणा करने के बाद कितना मिल जाएगा आपको, यहाँ पे रूट तीन का एक इसमें गुणा कर लेंगे हम लोग, एक का गुणा कर लेंगे इसमें, तो रूट तीन का रूट तीन के साथ जब गुणा करेंगे तीन मिल जाएगा, तो तीन माइनस का एक बटे रूट तीन हो जाएगा। अब तीन में से एक जाएगा तो कितना बचेगा दो, तो सत्तासी गुणे दो बटे रूट तीन हो जाएगा, यहाँ पे हो गया। अब रूट तीन यानी कि वर्गमूल कभी नीचे आता ही नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे ही रूट तीन से अंश और हर में गुणा कर देंगे। आप एक काम यहाँ पर भी कर सकते थे, अगर यहाँ पे करते तो यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं होती। तो अब हम लोगों ने जैसे ही गुणा किया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट तीन रूट तीन हो जाएगा, और रूट तीन रूट तीन का गुणा क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। फिर इनसे भाग कर देंगे, आ जाएगा कितना, अट्ठावन आ जाएगा, अट्ठावन रूट तीन मीटर, ये हमारा हो जाएगा मान। और अगर हमसे पूछ लेता सी से ई का जो मान होगा तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों वाई लेंथ को क्या करते, इस वाई लेंथ को और इस वाई लेंथ को, दोनों को हम लोग क्या करते, ऐड कर लेते। ऐड करने के बाद हमें हमारा रिजल्ट मिल जाता, राइट। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। आप हमारे नंबर पे अपना होमवर्क करके भेज दिया कीजिए। तो थैंक यू वेरी मच.